नमस्कार, जय हिंद। GMK online classes YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। रोज़ हम आपके लिए जीके की प्रैक्टिस कराते हैं, आप भी प्रैक्टिस कीजिए और देखिए कितने प्रश्न सही होते हैं। चलो शुरू करते हैं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। आज हम आपको भारत में जो हुए G20 शिखर सम्मेलन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बताएंगे। जो G20 शिखर सम्मेलन है वो नई दिल्ली में हुआ था 8, 9 और 10 सितंबर को 2023 में, जिसकी अध्यक्षता की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो इसके बारे में ही हम आपको महत्वपूर्ण प्रश्न बताएंगे जो आने वाले कंपटीशन एग्ज़ाम है 2023 के, 24 के, जो भी कंपटीशन एग्ज़ाम होंगे उनमें ऐसे प्रश्न ज़रूर पूछे जाएंगे। आरएस है, आईएएस एग्ज़ाम है, जो भी बड़े बड़े कंपटीशन एग्ज़ाम होते हैं उनमें ज़रूर पूछे जाते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी प्राप्त करें। तो G20 शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ, इसकी अध्यक्षता किसने की, कौन कौन से देश जो शामिल हुए, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलते हैं प्रश्न की ओर। आपका पहला प्रश्न है, G20 की स्थापना कब हुई? G20 की स्थापना कब हुई थी? G20 की स्थापना हुई थी 1999 में। G20 की स्थापना हुई थी 1999 में। G20 की स्थापना 1999 में विकसित और विकासशील देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों को एक साथ लाने के लिए की गई थी 1999 में G20 शिखर सम्मेलन की स्थापना। आपका दूसरा प्रश्न है, किस शहर ने किस शहर ने 2023 में शिखर होने वाले G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया? किस शहर ने किया 2023 में होने वाले G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया? भारत देश ने। भारत देश ने 2023 में G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया था, जो 8, 9 और 10 सितंबर को हुआ था आयोजन भारत में G20 शिखर सम्मेलन का 2023 में वह भारत में किया गया। आपका तीसरा प्रश्न है, भारत में हुआ G20 शिखर सम्मेलन का विषय क्या है?
G20 सम्मेलन जो भारत में हुआ था उसका विषय क्या था? G20 शिखर सम्मेलन जो भारत में हुआ था उसका विषय था एक पृथ्वी, एक परिवार और एक भविष्य। एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। भारत की G20 अध्यक्षता की थीम नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री भारत के मोदी जी ने विदेश नीति के मुख्य टेम्पलेट वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी, एक परिवार और एक भविष्य के अनुरूप है। तो भारत में G20 शिखर सम्मेलन की जो विषय था वह था वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। आपका चौथा प्रश्न है, G20 का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? G20 का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? G20 का पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया यूएसए में। यूएसए में आयोजित किया गया 2008 में। वाशिंगटन में G20 का पहला शिखर सम्मेलन 2008 में यूएसए में किया गया। आपका पांचवा प्रश्न है, 2023 तक G20 के कितने शिखर सम्मेलन आयोजित हुए हैं? 2023 तक G20 के कितने शिखर सम्मेलन आयोजित हुए हैं? 2023 तक G20 के शिखर सम्मेलन आयोजित हुए 18। 2023 तक G20 के 18 शिखर सम्मेलन आयोजित हुए हैं और 18वां जो शिखर सम्मेलन है वह भारत में सफलतापूर्वक संपन्न हुआ था। और अगले जो G20 शिखर सम्मेलन है जो 2024 का वो ब्राज़ील देश में होगा और 25 का है 2000 का वो होगा दक्षिण अफ्रीका में। तो जो 2023 का जो 18वां शिखर सम्मेलन था वह सफलतापूर्वक भारत में संपन्न हुआ था। तो 2023 तक G20 के 18 शिखर सम्मेलन आयोजित हुए हैं। आपका छठा प्रश्न है, भारत ने G20 शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया? भारत ने G20 शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया? भारत ने G20 शिखर सम्मेलन आयोजित किया 2023 में। भारत ने शिखर सम्मेलन G20 शिखर सम्मेलन आयोजित किया 2023 में। भारत ने शिखर सम्मेलन आयोजित किया 2023 में, जो दिल्ली में हुआ था दो दो हज़ार तेईस में।
और इसमें और 20 बैठक की मेज़बानी नहीं की गई, लेकिन 2023 में भारत में G20 के 18वें शिखर सम्मेलन की मेज़बानी की गई। आपका सातवां प्रश्न है, G20 2023 लोगों की प्रेरणा क्या है? G20 2023 लोगों की क्या प्रेरणा है? G20 2023 लोगों की प्रेरणा है भारत का राष्ट्रीय ध्वज प्रेरणा है। G20 लोगों भारत के राष्ट्रीय ध्वज के जीवंत रंगों केसरिया, सफ़ेद और हरे रंग और नीले रंग से प्रेरणा लेता है। ये पृथ्वी ग्रह को भारत के राष्ट्रीय फूल कमल से जोड़ता है, जो चुनौतियों के बीच विकास को दर्शाता है। पृथ्वी जीवन के प्रति भारत के ग्रह समर्थ समर्थक दृष्टिकोण को दर्शाती है, जो प्रकृति के साथ पूर्ण सामंजस्य रखता है। G20 लोगों के नीचे देवनागरी लिपि में लिखा हुआ है भारत है। तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज है लोगों की प्रेरणा G20 2023। आपका आठवां प्रश्न है, G20 का क्या अर्थ है? G20 का क्या अर्थ है? G20 का अर्थ है बीस का समूह है। बीस का समूह है। G20 का अर्थ है बीस का समूह है। आपका नौवां प्रश्न है, G20 का मुख्यालय कहाँ है? G20 का मुख्यालय कहाँ है? G20 का मुख्यालय है भारत और यूएसए में। भारत और यूएसए में है G20 का मुख्यालय। आपका दसवां प्रश्न है, G20 शिखर सम्मेलन की आधिकारिक भाषा क्या थी? G20 शिखर सम्मेलन की आधिकारिक भाषा क्या है? G20 शिखर सम्मेलन की आधिकारिक भाषा है अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश। G20 शिखर सम्मेलन की आधिकारिक भाषा है अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश। G20 शिखर सम्मेलन की तीन भाषाएं अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश। आपका ग्यारहवां प्रश्न है, 2024 में कौन सा देश G20 शिखर सम्मेलन का की मेजबानी करेगा? 2024 में कौन सा देश? 2024 में करेगा ब्राज़ील देश। 2024 में ब्राज़ील देश है जो शिखर सम्मेलन की मेज़बानी करेगा। G20 शिखर सम्मेलन की मेज़बानी 2024 में ब्राज़ील देश करेगा। आपका बारहवां प्रश्न है, 2025 में कौन सा देश G20 शिखर सम्मेलन की मेज़बानी करेगा? 2025 में कौन सा देश G20 शिखर सम्मेलन की मेज़बानी करेगा? 2025 में करेगा दक्षिण अफ्रीका। 2025 में दक्षिण अफ्रीका G20 शिखर सम्मेलन की मेज़बानी करेगा। आपका तेरहवां प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने G20 की अध्यक्षता किसे हस्तांतरित की? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने G20 शिखर सम्मेलन अध्यक्षता किसे हस्तांतरित की? G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता हस्तांतरित की थी Luiz Inacio Lula. Luiz Inacio Lula da Silva जो ब्राज़ील के राष्ट्रपति थे, उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने G20 की अध्यक्षता हस्तांतरित की। प्रधानमंत्री मोदी ने G20 शिखर सम्मेलन 2023 के समापन और राष्ट्रपति पद के हस्तांतरण के प्रतीक के रूप में जो रविवार को 10 सितंबर को हुआ था G20 शिखर सम्मेलन 2023 में, तो उस दिन ब्राज़ील के राष्ट्रपति लुला दा सिल्वा को उनकी अध्यक्षता हस्तांतरित की थी। नरेंद्र मोदी ने G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता उन्हें संभाली थी। आपका चौदहवां प्रश्न है, G20 की एआई एंकर का नाम क्या है? G20 की एआई एंकर का नाम क्या था? G20 की एआई एंकर का नाम था आस्क गीता। आस्क गीता नाम था G20 की एआई एंकर का नाम। आपका पंद्रहवां प्रश्न है, G20 शिखर सम्मेलन 2023 दिल्ली में कहाँ हुआ? G20 शिखर सम्मेलन 2023 दिल्ली में कहाँ हुआ था? G20 शिखर सम्मेलन 2023 दिल्ली में हुआ था प्रगति मैदान में स्थित भारत मंडपम में, प्रगति मैदान में हुआ था। और G20 शिखर सम्मेलन 2023 दिल्ली में, और वहाँ पे जो स्थित है भारत मंडपम, प्रगति मैदान में जो जगह है वो है भारत मंडपम में हुआ था G20 शिखर सम्मेलन 2023 प्रगति मैदान में। आपका सोलहवां प्रश्न है, G20 का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? G20 का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? G20 का पहला शिखर सम्मेलन हुआ था अमेरिका में, यूएसए में, अमेरिका यूएसए की है, तो वहाँ हुआ था भारत G20 का शिखर सम्मेलन अमेरिका में। आपका सत्रहवां प्रश्न है, G20 समूह में कुल कितने देश हैं? G20 समूह में कुल कितने देश हैं? G20 समूह में कुल देश हैं 20 देश। G20 का मतलब है G20 तो 20 देश, तो 20 देश हैं G20 समूह में। आपका अठारहवां प्रश्न है, दिल्ली में हुए G20 सम्मेलन की थीम क्या थी? दिल्ली में हुआ जो G20 सम्मेलन उसकी थीम क्या थी? दिल्ली में हुए G20 2023 की थीम थी वसुदेव कुटुंबकम। वसुदेव कुटुंबकम थीम थी G20 2023 जो दिल्ली में हुआ था उसकी थीम थी वसुदेव कुटुंबकम।
आपका उन्नीसवां प्रश्न है, G20 शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किसने की? G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता 2023 किसने की थी? G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता 2023 में की थी G20 शिखर सम्मेलन के अध्यक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। G20 शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, जो G20 शिखर सम्मेलन के अध्यक्ष भी थे, उन्होंने ही अध्यक्षता की। आपका बीसवां प्रश्न है, G20 शिखर सम्मेलन की स्थापना कब हुई? G20 शिखर सम्मेलन की स्थापना कब हुई? G20 शिखर सम्मेलन की स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1999 में। 26 सितंबर 1999 में G20 शिखर सम्मेलन की स्थापना हुई थी। आपका इक्कीसवां प्रश्न है, G20 से पहले दिल्ली की किस इमारत पर लेजर शो हुआ? G20 से पहले दिल्ली की किस इमारत पर लेजर शो हुआ? G20 से पहले दिल्ली की इमारत कुतुब मीनार पर लेजर शो हुआ था, कुतुब मीनार पर। G20 जो सम्मेलन था उससे पहले दिल्ली में किस इमारत पर लेजर शो हुआ? तो G20 से पहले दिल्ली में कुतुब मीनार जो इमारत है उस पर लेजर शो हुआ था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए, करंट जीके की जानकारी के लिए, महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी के लिए और अलग-अलग जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उनके प्रश्नों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।